हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो भी सीख सकते हैं vocab. हम इसमें यूज क्या करते हैं, खास क्या यूज करते हैं, तो इसमें हम खास यूज करते हैं Mnemonics टेक्निक्स और पिक्चर की मदद से हम चीज़ों को याद करने की कोशिश करते हैं। जिनके Mnemonics नहीं बन पाते उनको पिक्चर या फिर स्टोरी के माध्यम से हम उनको याद करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो ये क्लासेज हमारी डेली होती है फाइव पी एम पे। और इसमें हम नया क्या करते हैं और भी क्या इंक्लूड करते हैं, तो इसमें हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं और english की कंप्लीट क्लास होती है, क्योंकि इसमें हम बेस्ट रूल्स भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि आप अगर हमारे क्लास से जुड़े होंगे तो आपको पता होगा। अभी तक हम लोगों ने सक्सेसफुली 17 एपिसोड कंडक्ट कर लिया। आज हमारा एपिसोड 18 है, यूँ कह सकते हो कि क्लास 18 है। और आज आप देख पा रहे हो कुछ नया, आप मुझे देख पा रहे हो, मेरा फेस रिवील हुआ है। तो जैसा कि मैंने आपको वादा किया था कि हमारे 500 सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मैं अपना फेस रिवील करूंगा। तो कंग्रेचुलेसन, हमारे 500 सब्सक्राइबर हो गए हैं, तो आपको हमारे फेस देखने को मिलेगा। और बाकी चीज़ें, मेरा क्या बैकग्राउंड है, मैंने क्यों स्टडी पढ़ाना स्टार्ट किया, यूट्यूब चैनल बनाया, ये सब जानेंगे जब हमारा वन के हो जाएगा तो। ठीक है, तो चलिए बिना देरी के अपने क्लास को शुरू करते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि हमारा होमवर्क सेशन होता है, जो कि मैं लास्ट में होमवर्क देता हूँ, तो आपको उसके आंसर करने पड़ते हैं। तो लास्ट क्लास के जो होमवर्क थे उसको आंसर किया है मधुलिका पाटिल ने और स्वाति ने। ठीक है, तो इन दोनों ने आंसर किया। आप भी आंसर करने की कोशिश करें, कमेंट बॉक्स में दे वीडियो एंड होने के बाद, तो मैं आपका भी इंक्लूड करूंगा। तो मैं अभी इसका नहीं बता रहा हूँ, इन दोनों ने सही करेक्ट किया, ये मैं आगे डिस्कस करूंगा, इसको मैंने इंक्लूड कर रखा है अपने क्लास में। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं बिना देरी के। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है एस्टोनिशमेंट। एस्टोनिशमेंट मतलब क्या होता है? आश्चर्य। ठीक है, वंडर, अमेज, स्टोन, फ्लेबरगेस्ट, ये सब इसके क्या है? सिनोनिम्स है। ठीक है, एस्टोनिशमेंट के Mnemonics कैसे बना सकते हो? तो आप ऐसे कह रहे हो किसी को क्या कि मैंने स्टोन को पनिशमेंट देते हुए देखा। ठीक है, एस्टोनिशमेंट है, निशमेंट से ले लो आप पनिशमेंट। ठीक है, ए स्टोन से ले, स्टोन से ले लो स्टोन, तो स्टोन को पनिशमेंट देते हुए देखा तो लोग आश्चर्य में हो जाएंगे कि स्टोन पनिशमेंट कैसे दे सकता है भाई, वो तो नॉन लिविंग थिंग्स है। तो ऐसे आप इसको चीजों को तोड़ सकते हो, एस्टोनिशमेंट। ठीक है, और बात कर लें Antonyms की, तो होगा कामनेस, कंपोजर, कूलनेस, ये इसके Antonyms हैं। आप देख पा रहे होंगे इस लड़की को कैसे आश्चर्य है। और ये इमोजी से आप लोग भली भांति परिचित होंगे, जब चैट करते तो सरप्राइज के लिए देते हो, वंडर होते हो, तो वहां पे ये इमोजी आप भेजते हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा वर्ड एट्रोसिटी। एट्रोसिटी मतलब क्या होता है? अत्याचार, वायलेंस, बारबेरिटी, ये सब इसके सिनोनिम्स है। क्रुएल्टी, ये सब इसके क्या है? सिनोनिम्स। ठीक है, एट्रोसिटी मतलब ऐसा सिटी जहाँ पे एट्रो से आप ले लो कि अराजकता फैला हो, ठीक है, ऐसा सिटी जहाँ पे अराजकता फैला हो तो अत्याचार ही होगा। मैक्सिमम आप देखोगे सिटी में चीज़ें थोड़ी सी वायलेंस वाली होती हैं, ठीक है, तो आप ऐसे याद कर सकते हो एट्रोसिटी, ठीक है। मेट्रो सिटी ले लो, मेट्रो सिटी में अत्याचार ज़्यादा होता है, मेट्रो सिटी एट्रोसिटी, ऐसे करके आप चीज़ों को रिमेंबर कर सकते हो। और एंटोनिम्स की बात कर ले तो आएगा काइंडनेस, प्लीजेंटरी। जैसा कि आप देख पा रहे हो इमेज से कि कैसे इसके पैरों में बम को चेन किया गया है और बम एक्सप्लोड होता है तो ये बंदा मर सकता है, ठीक है। तो ऐसे आप याद रखना फिगर से। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अटेन। ये मैंने आपको पढ़ाया था जब एकम्प्लिश बताया था। अटेन मतलब होता है प्राप्त करना, अचीव, ऑब्टेन, गेन, एकम्प्लिश, ये क्या है इसके सिनोनिम्स है। इस बंदे को देख पा रहे होगे, इस गैप को फिल किया तो इसने कुछ पाया, अटेन किया, गोल अपना अटेन किया। एंटोनिम्स होगा अबंडन, रिजाइन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एट्रीब्यूट, ठीक है। एट्रीब्यूट मतलब होता है गुण। और आप किसी को ट्रिब्यूट देते हो, किसी को ट्रिब्यूट देते हो तो क्या क्यों देते हो? क्योंकि उसके गुण अच्छे होते हैं, उसकी क्वालिटी को आप ट्रिब्यूट देते हो कि बंदा बहुत अच्छा है, मन करता है इसको कुछ ट्रिब्यूट कर दे, ठीक है। तो वही होगा एट्रीब्यूट। या फिर ऐसे रख सकते हैं कि किसी किसी का अटायर बहुत अच्छा होता है क्योंकि उसको गुण होते हैं कपड़ों को पहनने के, ठीक है, ये भी एक गुण है। तो बोल सकते हैं इसको कैरेक्टरिस्टिक, क्वालिटी, ट्रेट, प्रॉपर्टी, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। आपके अंदर गुण क्या हो सकते हैं? लीडरशिप का हो सकता है, मोटिवेशनल स्पीकर बन सकते हैं, हार्डवर्क करते हैं, ये सब के गुण है। एंटोनिम्स है डिसोसिएट, डिस्कनेक्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ऑगस्ट। ऑगस्ट मतलब होता है गरिमापूर्ण, भव्य, ठीक है, मैजेस्टिक, डिग्निफाइड, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। बात कर ले एंटोनिम्स की तो होगा humble, base, mean, lowly, abject, ये सब इसके एंटोनिम्स है। तो अगर आप अगस्त को ऐसे याद कर सकते हो, अगर आप अगस्त का महीना देखो तो न ज़्यादा गर्मी होती है न ज़्यादा ठंड होती है, बरसात का मौसम होता है, ठीक है, सावन का मौसम होता है, तो वो बहुत ही सुहावना मौसम होता है। तो अगस्त मतलब गरिमापूर्ण, भव्य, आप ऐसे याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि वन वर्ड का हमारा सेशन होता है, तो आज का जो वन वर्ड है वो अप्रेजल, ठीक है, इसको मैंने पढ़ा रखा है। तो अप्रेजल मतलब है मूल्यांकन, एस्टिमेशन ऑफ थिंग्स वर्थ, ठीक है। तो आपको अगर इसके Mnemonics और डिटेल में जानने हैं तो आप प्रीवियस क्लास देखो, अगर आपने देखा होगा तो आपको पता होगा, ठीक है। तो मैं इसको आगे बढ़ा रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट है अप्रिसिएट, ये भी मैंने पढ़ा रखा है। अप्रिसिएट मतलब होता है मूल्य बढ़ाना। कोई आपकी अप्रेज करेगा आपको तो क्या होगा, आपका मूल्य बढ़ जाएगा। अप्रिसिएट से ऐसा रखो अप्रेज, आपको किसी ने आपकी प्रशंसा कर दी तो आपका भाव बढ़ जाता है, होता है ना, टू राइज इन वैल्यू, इसको आप ले सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अप्रेंटिस, यही हमारा होमवर्क था लास्ट क्लास का। तो इसका मतलब होता है शिक्षार्थी, मतलब ऐसा पर्सन जो कि किसी एक्सपर्ट के निगरानी में कोई चीज सीख रहा हो, ठीक है। तो a person who works for an expert to learn और ट्रेड, ठीक है, इसी को बोलते हैं अप्रेंटिस। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट है एक्वाफोबिया। एक्वा मतलब होता है वाटर, ठीक है, फोबिया मतलब होता है फियर। तो एक्वाफोबिया क्या होगा, जिसको भय हो किससे, तो जल से, पानी से भय हो। बीइंग अफ्रेड ऑफ वाटर और बीइंग नियर वाटर, या तो आपको पानी से डर लगे या पानी के पास जाने से डर लगे। जब आप ऐसे पर्सन को ले जाओगे, बोट में ट्रेवल करवाओगे, तो उसे डर रहता है कि कहीं वो पानी में न गिर जाए, ठीक है, हमेशा उसे ये डर सताए रहता है। तो वो चीज़ों को ऐसे लेता है कि वो डरता रहता है, हमेशा पानी में जाने से कतराता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एक्वेरियम। अभी बताया एक्वा फॉर वाटर, एक्वेरियम होता है मछली घर। आप लोगों ने देखा होगा ग्लास टैंक होता है जहाँ पे फिश और एक्वाटिक प्लांट्स को रखते हैं, ठीक है। आप लोगों ने अपने घरों में, ऑफिसों में देखा होगा, तो ये बहुत ईजी है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको पता है कि ईडियम एंड फ्रेजेस के सेशन होते हैं, ठीक है। तो आज का जो पहला ईडियम है वो है अ सोर पॉइंट, ठीक है, मतलब दुखी करने वाली बात, ऐसी बात जो आपको दुख कर दे। अगर आपने अपने फिंगर को कहीं पे हिट कर लिया हो या फिर उसमें कट आ गई हो तो वो आपके लिए सोर पॉइंट होगा। जब भी आप फिंगर कहीं टच करोगे, ऐसे टच किया तो आपको दर्द होने लगेगा, ठीक है, तो दुख करेगा, आपको दुख देगा, तो दुखी करने वाली बात हो सकती है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि इसके पीठ में अकड़ आ गई, तो अब ये जब भी खड़ा होगा या चलने की कोशिश करेगा आराम से बैठ नहीं पाएगा, तो इसे सोर पॉइंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अ स्क्वायर डील। आपको बता रखा है मैंने, क्वेश्चन आंसर करवाया था कि अरे स्क्वायर होता है तो उसके क्या होता है, चारों जो साइड होती है सारी साइड इक्वल होती है, मतलब सब तरफ से इक्वल है, कहीं पे कोई बेईमानी नहीं हुई है, मतलब उचित समझौता है, ए फेयर एग्रीमेंट, ठीक है, इसी को बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अ स्टिफ नेक्ड पर्सन, मतलब अड़ियल व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जो अड़ियल हो, जिसका अगर नेक की बात कर ले, किसी पर्सन की नेक जो है वो बहुत ही कड़ा हो, देख पा रहे होंगे इस व्यक्ति की नेक को, तो ये अकड़ा हुआ पर्सन है, अड़ियल व्यक्ति है, ऑब्स्टिनेट पर्सन है, ठीक है, एन ऑब्स्टिनेट पर्सन। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। अब फिगर देखोगे ना तो ये चीज आपको क्लियर हो जाएगी, इसलिए मैं इमेज लाता हूँ कि अगर आपको चीजें ऐसे याद नहीं है तो आप इमेज को रिटेन कर सकते हो कि देखा था मैंने स्टिफ नेक था, कैसे वो बंदा ऐसे सर किए हुए था और सर दे रहा था उसके शरीर में, तो स्टिफ नेक पर्सन था, अड़ियल व्यक्ति था। नेक्स्ट बात कर लो। नेक्स्ट है और स्टोन्स थ्रो अवे, मतलब थोड़ी दूरी पर, अगर आप पत्थर उठाओ और फेंको तो वो ज्यादा दूर नहीं जाती, थोड़ी दूर पे जाके गिर जाती, ठीक है। तो इसलिए यूज करते हैं एट ए शॉर्ट डिस्टेंस के लिए हम यूज करते हैं इस इडियम का, एट ए स्टोन्स थ्रो अवे। देख पा रहे हो दो पड़ोसी है, स्टोन्स थ्रो पे है, यहाँ से ये पत्थर फेंकेगा इसके घर जाएगा, ये फेंकेगा इसके घर जाएगा। अगर आपके दोस्त होंगे इतने दूरी पे तो आप लोगों को तो मजा ही आ जाता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आप फिगर याद रखना, आपको चीजें समझ आ जाएगी।
नेक्स्ट है a storm in a tea cup, ठीक है। अगर आपके चाय के कप में तूफान आ जाए, मतलब क्या है कि बात का बतंगड़ बन गया। अगर आपके प्लेट में, कप में अगर मान लो कि मक्खी गिर जाती है तो आप गेस्ट के यहाँ जाओगे तो बात का बतंगड़ बना देते हो, ठीक है, ऐसे हमें दे दिया, हमें ये नहीं किया, वो नहीं किया, तो इसी को बोलते हैं a storm in a tea cup, ठीक है। आपके चाय में मक्खी गिर गई, आपने बात का बतंगड़ बनाया, या फिर आपने कहा storm in a tea cup, ठीक है, ये big fuss over small matter, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो जैसा कि अगर आप हमारे क्लास से जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि हमारा एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम ऐसे चाबी यूं घुमाते हैं, यूं घुमाते हैं और ओपन करते हैं। तो जब ओपन होता है तो क्या निकलता है, अगर आप रेगुलर होंगे तो आपको पता होगा, अगर आप नए हैं तो आपको मैं बता दूं कि इसमें होता है हंड्रेड गोल्डन रूल्स, जिसकी हेल्प से हम एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस को सही करते हैं, english grammar के रूल होते हैं, ठीक है। तो एक साथ हम सौ नहीं कर सकते, ठीक है, तो बारी बारी से करते हैं, ठीक है। तो रोज दिन हम एक एक डिस्कस करते हैं। तो आज हमारा एटीन्थ क्लास है, तो हम एटीन्थ रूल डिस्कस करेंगे हंड्रेड में से। तो अभी हम पार्टिसिपल और इन्फिनेटिव्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो रूल क्या कहता है कि जितने भी पार्टिसिपल हैं उनको एक सब्जेक्ट रेफरेंस चाहिए, ठीक है ना। अगर जितने पार्टिसिपल्स का आप यूज करते हो किसी भी सेंटेंस में तो उनको एक सब्जेक्ट रेफरेंस चाहिए। आप एग्जांपल देखो, being a rainy day Vijay decided to stay at home, ठीक है। अब इस पार्टिसिपल के लिए कहीं सब्जेक्ट रेफरेंस ही नहीं है, ठीक है। आप रेनी डे हो, कौन रेनी डे है, ठीक है। तो ऐसे आप क्वेश्चन यहाँ पे आप गलत हो, इसका सही होगा it being a rainy day, यह एक बरसात का दिन है, ठीक है, बरसात का दिन है, क्या है नहीं है, तो ऐसे आप इट लगाना आपके लिए जरूरी होगा, एक सब्जेक्ट आपको देना पड़ेगा। तो आप चीज़ों को याद रखना क्योंकि इससे क्वेश्चन बहुत बार बने हैं और आप यहाँ पे गलत ना करो, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। जैसा कि आपको पता है नेक्स्ट हमारा पी वाई क्यू क्वेश्चन होता है, ठीक है, क्वेश्चन आंसर का सेशन होता है। तो आज हम डिस्कस करेंगे सिक्स दिसंबर के शिफ्ट टू की, ठीक है। चलिए तो वन वर्ड आपको बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, दस सेकेंड मिलेंगे। Existing in a land from the earliest time और from before the arrival of colonist. चार ऑप्शन है, नेटिव, एंशिएंट, ओरिजिनल, एबोरिजिनल, ठीक है। तो इसी के साथ आपका टाइम अप हो गया। आई होप आप लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा एबोरिजिनल, ठीक है। मूल निवासी होता है जो जिसके पूर्वज रह रहे होंगे, बहुत ही पूर्वज से रह रहा होगा। नेटिव होता है जो आप दस साल, बीस साल, पचास साल से रह रहे हो तो उनको भी नेटिव बोलते हैं। लेकिन एबोरिजिनल वो होते हैं जिनके पूर्वज वहाँ पे बहुत सालों से रह रहे हैं, सदियों से रह रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Synonyms बताना है बैफल का। चार ऑप्शन है, एनॉय, स्कॉल्ड, पजल, इन्फ्लुएंस। चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा और आई होप कि सब लोगों ने सही सही आंसर कर ही दिया होगा। अगर नहीं किया होगा तो मैं टाइम अप हो गया, आप बता दूं। बैफल मतलब होता है पजल होना, ठीक है। आप इसको बोलते हैं चकरा देना। आप इसके Synonyms की बात कर ले तो हो जाए स्टॉर्म, ठीक है। और क्या कर सकते हो, डेजल, डैडल भी इसके सिनोनिम्स है। एनॉय मतलब क्या होता है? सताना, तंग करना, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो पेस्टा, और क्या बोल सकते हो वेक्स, और क्या बोल सकते हो हैरास, ठीक है। स्कॉल्ड आपको पता ही है, स्कॉल्ड मतलब होता है डांटना, रिब्यूक बोल सकते हैं, रिब्यूक, और क्या बोल सकते हैं इसको, चाइड, चाइड भी बोलते हैं ना। और पजल आपको पता ही है, ठीक है, बैफल का ही सिनोनिम से पजल। और बात कर ले इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस मतलब होता है प्रभाव, ठीक है, किसी पे इन्फ्लुएंस का तो किसी को प्रभाव का तो उसका इफेक्ट आता है आप पे, ठीक है, तो इफेक्ट इसके सिनोनिम्स होगा, इम्पैक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर ले। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको Antonyms बताना है इसका कंटिन्यूड का, तो 10 सेकेंड आपको मिलेंगे, 10 सेकेंड आई होप काफ़ी है। डिसरिगार्डेड, प्लेड, स्टॉप, ऑनगोइंग, तो क्या होगा इसका आंसर? सही सही जल्दी जल्दी बताइए। तो चलिए टाइम अप हो गया। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? कंटिन्यूड का होगा स्टॉप, ठीक है। कंटिन्यूड आपको पता ऑनगोइंग, निरंतर बोलते हैं इसको, ऑनगोइंग इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? ऑनगोइंग, अनइंटरप्टेड, ठीक है। डिसरिगार्डेड मतलब क्या होता है? डिसरिगार्डेड मतलब होता है अवहेलना करना, ठीक है, अवहेलना होगा, अनवैल्यूड, नेग्लेक्टेड, ठीक है, अनवैल्यूड, नेग्लेक्टेड, ये सब इसके सिनोनिम्स है। प्लेड आपको पता ही है, ऑनगोइंग, ठीक है, इस कंटिन्यूड का ही सिनोनिम्स है। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है हार्मोनी का, ठीक है। चार ऑप्शन है, कॉनकॉर्ड, कॉन्सेंट, हॉस्टिलिटी, कॉन्ग्रुइटी। और मैंने इस ये क्वेश्चन आपको डिस्कस कर रखा है, तो आई होप आप लोगों ने 2 सेकंड में आंसर कर दिया होगा, ज़्यादा टफ था नहीं। तो हार्मोनी का जो Antonyms होगा वो होगा हॉस्टिलिटी, ठीक है। हार्मोनी मतलब क्या होता है? सद्भाव, सामंजस्य, यूनिसन, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। यूनिसन, कंपनी और कॉनकॉर्ड भी इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। अब बोल सकते हो कॉनकॉर्ड भी इसी के सिनो है, ठीक है। कॉन्सेंट मतलब क्या होता है? अनुमति देना, सहमति भरना, एग्रीमेंट, अलाउंस होता है। कॉन्ग्रुइटी मतलब होता है सर्वांग समता, आप लोगों को मैथ में पढ़ा होगा कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल में। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम है येलो बेलीज, चार ऑप्शन है, zealots, cowards, sceptics, upset stomach. चलिए फटाफट आंसर करेंगे। आई होप आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा क्योंकि आपका टाइम भी अप हो गया। अगर नहीं किया होगा आंसर तो मैं इसका राइट आंसर बता दूं, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा कवर्ड्स, ठीक है। क्या होगा? कायर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट जो हमारा है वो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूट आपको बताना है फॉर द अंडरलाइन वर्ड, ठीक है। A small shelter for my dog, ठीक है, कुत्ते के लिए स्मॉल शेल्टर, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, ठीक है, इसमें टाइम की जरूरत नहीं है, बहुत ईजी है। शेड, केनल, बोरो और ये होगा कैनाल, ठीक है। तो आई होप अभी तक आप लोगों ने आंसर कर ही दिया हो, तो ये होगा सही आंसर का केनल होता है, ठीक है। शेड आपको पता है कि स्टोरेज के लिए कोई शेल्टर डाल देते हैं, ठीक है, प्लेस होता है जिसके में हम कोई चीज़ स्टोर करें या फिर शेल्टर के लिए जो उपयोग होता है प्लेस, उसी को शेड बोलते हैं। बोरो पता है रैबिट क्या होम होता है, ठीक है। कैनल आपको पता है नहर होता है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। तो नेक्स्ट आपको इमोरल का एंटोनिम्स है, इस एंटोनिम्स बताना इमोरल का, ठीक है। चार ऑप्शन है, इलनेस, रीजन, डिग्री, डिसेंट, ठीक है। तो आई होप अभी तक आप लोगों ने बता दिया होगा, और नहीं बताया होगा तो मैं बता दूं कि जो इमोरल होता है इसके जो एंटोनिम्स की बात कर ले वो हो जाएगा डिसेंट। इमोरल मतलब अनैतिक, क्या होता है? अनैतिक। और इसको आप बोल सकते हो फ्रेल, बैड, सिनफुल, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। इलनेस आपको पता है बीमारी, डिजीज, एलिमेंट। रीजन आपको पता है क्षेत्र, मैं बता चुका हूँ, रेल्म, टेरिटरी, जोन, फील्ड, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। और डिग्री मतलब होता है मात्रा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको इस ईडियम का मतलब बताना है ऑन द बॉल, ठीक है। अगर आप बॉल पे होगे तो क्या होगा? अगर आप बॉल पे बैठ गए तो आप क्या होगे? हमेशा आप क्या रहते हो? तो आई होप अभी तक आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा कौन सा ऑप्शन होता है। तो क्या होगा, आप अलर्ट रहते हो, टू बी अलर्ट। अगर आपको बॉल पे बैठा दिया जाए तो हमेशा आप अलर्ट रहते हो कि कहीं मैं गिर ना जाऊँ, ठीक है। तो यही होगा इसका मतलब। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको होमवर्क में बताना है इस ईडियम का मतलब। ईडियम है अ स्टेप्ड शर्ट, ठीक है। स्टॉप शर्ट का आपको मतलब बताना है कि क्या मतलब होगा, ठीक है। और आपको करना है फाइव थर्टी पे खत्म होगा ना, तो फाइव थर्टी से दस पी एम के बीच में आपको आंसर कर देना है, ठीक है, कि क्या होगा इसका करेक्ट आंसर क्या है, ठीक। चलिए तो आज का क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। आपको आज का क्लास कैसा लगा, ठीक है, तो आप हमें ज़रूर से ज़रूर बताएं कि आपको आज का क्लास कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें कि कम समय में ग्रामर के रूल्स भी डिस्कस करने हैं, पी वाई क्यू भी पढ़ने और vocab भी पढ़ने हैं। ये कंप्लीट क्लास है उन बच्चों के लिए जिन्हें कुछ भी नहीं आता होगा vocab का, वो भी सीख सकते हैं, ठीक है। तो अगले क्लास में मैं आपके लिए कुछ नया लाने की कोशिश करूंगा, हर क्लास में कुछ नया लाने की कोशिश करता हूँ। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।